तो नेक्स्ट एपिसोड डेंजी उस डेविल को बुरी तरह कट करता है और उसे मार देता है। हिमेनो पूछती है हायाकावा से कि क्या तुम ठीक हो, तो हायाकावा पूछता है कि कितने दिन बीत गए, तो हिमेनो कहती है कि लगभग कि तीन दिन बीत गए। तभी वो राक्षस डेंजी से कहता है कि यही है मेरा हार्ट, प्लीज मुझे जल्दी मारो क्योंकि मैं और पेन नहीं सह सकता। और डेंजी उस हार्ट को भी देख लेता है। वो सब वहाँ से बाहर निकलते हैं। डेंजी कहता है कि हमें गन डेविल का एक पीस मिला और ये बहुत अच्छा था, और उसे नींद आ जाती है। हिमेनो कहती है कि इसने दिनों तक फाइट किया बिना सोए उस डेविल से, इसलिए इसे नींद आ रही है। तुम दोनों जाओ और इस इंसिडेंट के बारे में रिपोर्ट करो। हिमेनो हायाकावा से कहती है कि कोबिनी और अराई ये काम क्विट करना चाहते हैं, हो सकता है जिस डेविल के साथ फाइट हुआ है वह उससे बहुत घबरा गए हैं। और वो कहती है कि हमें एक पार्टी रखना चाहिए। हायाकावा कहता है कि अगर हमें एक पार्टी रखना है तो इसी वीक रखना होगा, क्योंकि मैं मिस माकिमा के साथ पार्टी करना चाहता हूँ, क्योंकि वो क्योटो जाने वाली है। डेंजी को एक डेविल ने टारगेट किया था इस बारे में। वो कहती है बात तो ये है कि माकिमा डेंजी के बारे में इतना केयर क्यों करती है। फिर वो और हायाकावा सबके साथ मिलकर पार्टी में जाते हैं, वहाँ पर सब मस्ती करते हैं। हिमेनो कहती है कि माकिमा ने कहा है कि वो आज लेट आएगी। हायाकावा एक को कहता है कि तुमने अपना फींड यहाँ नहीं लाया, तो वो कहता है कि वो बहुत डरावना है इसलिए मैंने उसे यहाँ नहीं लाया। डेंजी हिमेनो को कहता है कि मेरे किस का क्या, तो कहती है कि मुझे बहुत शर्म आती है, जब मैं नशे में रहूंगी तो मैं तुम्हें किस करूंगी। और वो डेंजी से माफ़ी मांगती है टीम के लिए क्योंकि उन्होंने डेंजी को ख़त्म करने का प्रयास किया था। डेंजी को कहता है कि तुम नए हो इसलिए अपने बारे में बताओ और किस डेविल के साथ तुमने कॉन्ट्रैक्ट किया है ये बताओ। तो हायाकावा कहता है कि नहीं, पब्लिक जगह पर ये नहीं बताया जाता। तो डेंजी अपना नाम और कहता है कि मैं सोलह साल का हूँ, तो सब चौंक जाते हैं। उसके बाद ये कहता है कि मैं हीराकाजू अराई हूँ और एक फॉक्स डेविल के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है। तो हायाकावा कहता है कि फॉक्स डेविल ने बहुत सारे ह्यूमन के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है। तो हिमेनो कहती है कि, कि कुछ ही लोग उसका यूज़ कर पाते हैं। कोबिमी कहती है कि मेरा डेविल एक सीक्रेट है। तो एक कहता है कि नौ बहनों में से एक है और बहुत क्यूट है। एक कहता है कि हिमेनो जब नशे में होती हो तो सबको किस करती है। तो डेंजी कहता है कि आज मुझे मेरा पहला किस मिलने वाला है। तभी वहाँ माकिमा आती है और कहती है कि डेंजी तुम किसी को किस करने वाले हो। हिमेनो कहती है कि डेंजी तुम मुझे किस नहीं करने वाले हो। तो डेंजी कहता है कि हाँ। डेंजी कहता है कि माकिमा मैंने एक गन डेविल का पीस ढूंढ लिया। तो माकिमा कहती है कि हाँ मुझे पता है। अकी कहता है कि ऐसा जल्दी होता नहीं है कि किसी डेविल में गन डेविल का पीस हो। और वो डेविल डेंजी के पीछे पड़ा था। माकिमा क्या आप डेंजी के बारे में कुछ जानते हैं? तो माकिमा कहते हैं कि और बियर लाओ। तो हायाकावा कहता है कि हाँ मुझे भी, और हायाकावा और वो लड़की सो जाते हैं। माकिमा एक और बियर ऑर्डर करती है। तभी एक लड़का पावर को कहता है कि तुम तो बहुत स्मार्ट हो, तुम्हारा आईक्यू कितना है? पावर कहती है कि हंड्रेड के आसपास। तभी डेंजी को पीछे से वही लड़की किस करती है। माकिमा चौंक जाती है। डेंजी सोचता है क्या ये उसका जीभ है? वो देखता है कि उसके मुंह में वो उल्टी कर देती है। वो कहते हैं ये तो बहुत ख़राब है, धो कर आओ। तभी डेंजी वो टॉयलेट में अपना मुंह साफ कर रहा होता है। माकिमा पूछती है कि डेंजी कहाँ है? तब ये कहती है कि हिमेनो उसको लेकर घर गई और उसके बाद वो उसे किस करती है। वो कहती है कि माकिमा का पीछा छोड़ दो। तो थैंक यू, इस एपिसोड में सिर्फ इतना ही। तो अगली वीडियो में फिर से मिलूंगा।